Hi everyone, welcome back to another video. So, ये वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़ादा स्पेशल क्योंके मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ट्रेस डिजाइनिंग विद हेल्प उफ पेचेज ये वीडियो लास्ट पार्ट है और इसका नेक्स्ट पार्ट आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी ये अल्रेडी मेरे यूट्यूब चैनल पर अप्लोड़िड है जहां से मैंने आपके साथ एक शोब इस तरह की डिसकवर की थी इन इलम सैनमा बजार में जहां से आप बहुत ही कम प्राइस में like 150-300 मेक्सिमाम बहुत ही जबरदस फॉर्मल पैचेस ले सकते हो मुझे ये पैच पसंद आया था इस पर आप देख सकते हो कि इतनी खुबसूरत कढ़ाई है इसके साथ इसके बाजू भी मुझे सेम तो सेम मिल गए थे तो आज इस वीडियो में मैंने इन पैचेस के थूँ कैसे ड्रेस डिजाइनिंग की वही मैं आपके साथ शेयर करूंगी असलाम अलेकुम एब्रीवाण वेलकम बैक तो अनदर वीडियो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अगर आपने नहीं देखा तो वो प्लीज जाकर देख लो ताकि आपको समझा दे कि यह नेक्स पार्ट किस हवाले से है यहाँ पर मैं लिंक मेंशन कर दूँगी वो जरूर जाकर देख लेना अगर आपने नहीं देखा खेर मैं आपको बता देती हूँ कि यह वीडियो किस हवाले से है लास्ट पार्ट जो है इस वीडियो का उसमें मैंने आपके साथ बजार शेयर किया था जहां से आप बहुत कम प्राइस में ले सकते हो इसके लावा पाचुम सब्सक्राइस ने ही चCon तो मैं अब आपके साथ वो शेयर करूंगी इस वीडियो में और इसको देखकर कोई है ही नहीं सकता कि आपने एतना खुबसूरत फॉर्मल ड्रेस जस्ट पैचिस की हल्प से मैंने उसकी डिजाइनिंग की है और वो इतना खुबसूरत ड्रेस स्टिच हुआ है और बहुत ही इनेक्सपेंसिव इसके सारा जो एक्सपेंस है उसके कपड़े का या फिर उसकी स्टिचिंग का है निट फेबृक में शेट का कमबिनेशन किया था और अगर है भी करवाना चाहते और एक अर्या क लुड़ाओ ब्रभा स्टिच हो राइप उसकी है पीजिलर से आप यह कह सकते हो आपको यह भुलाओ गवांके देगे और बस मैंने यह पैचिस दिए थे और और उनको ड्रेस डिजाइनिंग का थोड़ा बहुत बता दिया था कि मुझे किस तरह का चाहिए and here it is, I just loved it. इसके जो बाजू थे वो मैंने थोड़े बेल बोटम स्टाइल के रखवाए थे क्योंकि इसका पैच जो बाजू होगा था, वो काफी बड़ा पैच था साइज ने तो इस वज़ेए से मैंने सोचां कि इसको कटवाने से बहतर है कि थोड़े से बेल स्टाइल में बाजू रखवाए जाये और ये अच्छे लग रहे थे अगर मैं इसको टाइट में रखवाती तो आई विलीव कि ये इतने जदा खुबसूरत ना लगते हैं और आप देख सकते हो कि ये 150 तो 300 की रेंज में मैंने कितना खुबसूरत ड्रेस डिजाइनिंग करवाई है इसमें सारा कमाल सारा कमाल इसकी ये पैचिस का है इसके नीचे मैंने लाइनिंग लगवाई थी Same color की और साइट पर ये जो थी ये पती थी जो इसको piping भी कहते हैं ये भी आप अपने टेलर को कह सकते हो और अभी फिलाल मैंने इस सूट को कहीं इतना ज़ादा पहना नहीं है और आप देखी सकते हो कि इसके साथ जो दुपटा है वो भी अच्छे तरीके से मैंने इसको एक साइट से भी पीको नहीं करवाया इस जस तो टेल यू गाइस के मैंने क्योंके स्टिच करवा दिया था और ये नेक्स्ट पार ओविसली मैंने अप्लोड करना था तो आई थोट के मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए के मैंने उन पैचिस को किस तरह से यूटिलाइस किया मेरी नज़र में तो आई जिस के आई दिया जिस आई अप्लोड करने में बट मेरा वर्किंग स्केजल बहुत अफैल में चैनल को सब्सक्राइब करना आपको ये दिस द्रेस डिजाइन अच्छी लगी होगी और आपको अच्छा लगा होगा कि मैंने किस तरह से इन लेस्च को यूटिलाइस किया है तो आपने मुझे जुरूर बताना है कि आपको ये ड्रेस कैसा लगा और मजीद कॉंटेंट की अगर सजेशन्स और जरूर मुझे दे देना मेरा टार्गेट यह है कि 20,000 अटलीस्ट मेरे सब्सक्राइबर्स हो प्लीज 20,000 रीच करने में आप में हैप जरूर कर दो ताकि मैं मजीद इस तरह के कॉंटेंट बनाती रहो और इस जस्टा मोटिवेशन तो कीप मी कंसिस्टेंट तो आप प्लीज सब्सक्राइब करके जाना वीडियो को लाइक करना कमेंट मुझे जरूर बताना कि आपको ये ड्रेस डिजाइंग कैसी लगी जो बहुत ही कम कर दो